Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में हम ये सिंगल कलर डिज़ाइन लेकर आए हैं। इस सिंगल कलर डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लाइट पिंक कलर का यूज़ किया है। आप अपने मनपसंद कोई भी कलर लेकर इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक सीधा और एक उल्टा फंदा करके बॉर्डर बना लिया है और सिलाई में हमने रखे हैं इवन नंबर के फंदे। इवन नंबर के फंदे आप कितने भी रख सकते हैं और ये डिज़ाइन आपका अप्लाई हो जाएगा। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पर हम अपने डिज़ाइन के रॉन्ग साइड में हैं। रॉन्ग साइड से हम एक प्रिपरेशन रो बनाएंगे, तब इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करेंगे। प्रिपरेशन रो में हम सारे फंदों को उल्टा बुनेंगे। ये हमारे डिज़ाइन का रॉन्ग साइड है और बॉर्डर के बाद हमने इस रॉन्ग साइड में सारे फंदों को उल्टा बुन लेना है। रॉन्ग साइड से सारे फंदों को उल्टा बुनते हुए हमने इस प्रिपरेशन रो को कंप्लीट कर लिया है। अब हम आ गए हैं राइट साइड में। यहाँ से हम अपना डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे रो वन। रो वन में पहला फंदा हम सीधा बुन लेंगे। ये पहला फंदा हमने सीधा बुना। देखिए, धागा हमारा पीछे की साइड है, लेकिन हम इसे एक बार फिर से घुमाकर सिलाई पर से पीछे ले जाएंगे। ये इस तरह से ये हम धागा पीछे ले गए। ये हमारा एक एक्स्ट्रा स्टिच हमारी सिलाई में आ गया है। इसके बाद अगले दो फंदों को हम इकट्ठा पीछे की तरफ से सीधा बुनेंगे। ये हमने दो फंदे लिए देखिए सिलाई पर और इनको हमने पीछे की तरफ से सीधा बुना। अभी हम सिलाई में से फंदे छोड़ेंगे नहीं। ये देखिए, हमने इस फंदे को लूज कर लिया है थोड़ा और इसके बाद फिर से एक बार धागा घुमाकर पीछे ले जाएंगे। ये हमारी सिलाई में देखिए तीसरा स्टिच आ गया। फिर से इन दोनों फंदों को पीछे की तरफ से सीधा बुनेंगे। इन्हीं दोनों फंदों में दोबारा से हमने सिलाई एंटर की और इनको फिर से सीधा बुन लिया। अब देखिए, हमने एक पहला स्टिच बुना था जो हमारा एजिज का स्टिच था। उसके बाद हमने दो फंदों को पीछे की तरफ से दो बार सीधा बुना और हमारी सिलाई में चार फंदे आए।
देखिए, फिर से हमें यही करना है, धागा घुमाकर पीछे ले जाएँगे। ये देखिए हमारा पहला स्टिच हो गया जो हमने धागा घुमाया। इसके बाद दो फंदों को सिलाई पर ले लेंगे पीछे की तरफ से। अब इनको हम सीधा बुनेंगे। तो ये हमने जो सीधा बुना ये हमारा दूसरा स्टिच हो गया। इसको हम थोड़ा सा लूज रखेंगे। इसके बाद हम फिर से धागा घुमाएंगे। ये हमारा तीसरा स्टिच हो गया और फिर से इन फंदों को पीछे की तरफ से ही सीधा बुनेंगे। ये हमारा चौथा स्टिच हो गया। इस तरह से देखिए एक के हम दो फंदों के हम चार फंदे करते जाएंगे। पूरी सिलाई हमें इसी तरह से बनानी है। धागा घुमाएंगे, ये देखिए पीछे की तरफ से हमने दो फंदों को बुना, फिर से धागा घुमाएंगे और फिर से इन्हीं फंदों को दोबारा से बुनेंगे। ये हमारे चार फंदे हो जाएंगे दो फंदों के। देखिए दो फंदों के चार फंदे हमारी पूरी सिलाई में इस तरह से होते जाएंगे। चलिए इस सिलाई को बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए सारी सिलाई के फंदे हमने बना लिए हैं। अब लास्ट फंदा हमारा सिंगल फंदा है, इसको हम सिंगल ही बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। इस तरह से ये राइट साइड रो वन हमारी कंप्लीट हो गई है। रॉन्ग साइड में आ जाते हैं रो टू के लिए। रो टू में देखिए हम क्या करेंगे, क्योंकि हमारे फंदे इस सिलाई में बढ़ गए हैं, हमने दो फंदों के चार फंदे बनाए, तो अब हम उन्हें वापस से एडजस्ट करेंगे। कैसे करेंगे, पहला फंदा हमारा एक्स्ट्रा स्टिच है, इसको हम उल्टा ही बुन लेंगे, एक सिंगल ही। इसको देखिए हमने उल्टा बुन लिया। इसके बाद हम दो दो फंदे सिलाई पर लेते रहेंगे और उन्हें उल्टा बुनते रहेंगे। देखिए वन और टू, दो फंदे सिलाई पर लेंगे, इन्हें उल्टा बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट टू फंदे, वन और टू, इनको लेंगे, इनको उल्टा बुन लेंगे। इसे दो फंदे लेंगे सिलाई पर, इन्हें उल्टा बुन लेंगे। इस तरह से पूरी सिलाई हम देखिए इसी तरह से करेंगे। ये एक और इसके साथ एक और लेंगे। जो चार फंदे थे उसमें से हमें दो का पेयर एक बार लेना है, दो पेयर एक का पेयर एक बार लेना है।
ये देखिए दो फंदे लिए, इसके बाद फिर से देखिए पूरी सिलाई में हम दो दो फंदे एक साथ लेते हुए उल्टा बुनते रहेंगे और हमारे फंदे फिर से नॉर्मल जितने हमने अपनी सिलाई में पहले से रखे हैं उतने ही हो जाएंगे। ये लास्ट फंदा, इसको हम उल्टा बुन लेंगे। इस तरह से देखिए हमारे डिज़ाइन की रो टू कंप्लीट हो गई है और ये डिज़ाइन देखिए हमारा दिखना शुरू हो गया है। अब आ जाते हैं रो थ्री में। यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है। पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे। ये हमने एक फंदा सीधा बुना। पिछली बार हमने यहीं से डिज़ाइन शुरू कर दिया था, लेकिन इस बार हम एक फंदा और सीधा बुनेंगे। एक फंदा और सीधा बुनने के बाद अब हम धागा घुमाएंगे पीछे वापस, वही डिज़ाइन फिर से रिपीट करेंगे। पीछे से दो फंदों को एक साथ सिलाई पर ले लेंगे, इन्हें सीधा बुनेंगे और फिर से धागा घुमाएंगे, फिर से इन्हें सीधा बुनेंगे। अब पहले की तरह ही हम अपना डिज़ाइन रिपीट करेंगे। देखिए चार फंदे हो गए हैं हमारी सिलाई में। पहले हमने दो फंदे बुने और फिर अब हमने दो फंदों के चार फंदे कर लिए। फिर से धागा घुमाएंगे, नेक्स्ट टू फंदों को पीछे की तरफ से सीधा बुनेंगे। ये एक बार और धागा हमने पीछे की तरफ घुमाया, अब जैसा कि हमने स्टार्टिंग में दो फंदे हमारे सिंपल हैं, इसी तरह से इस बार लास्ट में भी जब हमारी सिलाई पूरी होगी तो दो फंदे सिंपल रहेंगे। इस बीच सारे फंदों को हमें इसी तरह से दो दो करके पीछे की तरफ से सीधा बुनते जाना है, धागा घुमाकर। देखिए दो फंदों के हम चार फंदे बनाते जाएंगे। ये पहला स्टिच हो गया। जो हम धागा घुमाते हैं ये हो जाता है हमारा पहला स्टिच। फिर हम दो फंदों को सीधा बुनते हैं, फिर एक बार धागा घुमाते हैं और फिर एक बार सीधा बुनते हैं। इस तरह से ये चार फंदे हो जाते हैं। ये देखिए ये पहला स्टिच हो गया, ये पीछे की तरफ से एक बार बुना, ये दूसरा स्टिच हो गया, ये फिर से धागा घुमाया, ये तीसरा, और पीछे की तरफ से फिर एक बार बुना, ये हमारा फोर्थ स्टिच हो गया। इसी तरह से चलिए इस सिलाई को हम कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए हम अपना राइट साइड रो थ्री को करते करते लास्ट में आ गए हैं। अब दो फंदे बचे, इन्हें हम एक एक करके सिंगल बुन लेंगे। जैसा कि हमने स्टार्टिंग में देखिए दो फंदे सिंगल बुने थे, इसी तरह से लास्ट में भी हमारे दो फंदे सिंगल हैं। अब आ जाते हैं रॉन्ग साइड रो फोर में। रॉन्ग साइड रो फोर में हम देखिए पहले दो फंदों को एक एक करके सिंगल बुनेंगे। यहाँ पर देखिए हमने एक एक फंदा बुना। इसके बाद फिर से हम दो दो फंदे लेंगे, क्योंकि हमारे फंदे यहाँ पर डबल हो गए हैं, दो के चार हमने बनाए हैं। तो यहाँ हम दो दो फंदे, देखिए दो फंदे हमने सिलाई पर लिए, इन्हें उल्टा बुन लिया। नेक्स्ट दोनों फंदों को हम सिलाई पर लेंगे, इन्हें उल्टा बुन लेंगे। इसी तरह से दो दो फंदे हम लेते रहेंगे। देखिए एक साथ हम दो फंदों को लेंगे। चलिए इस रो को बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए डिज़ाइन की हमारी चारों सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब इन चारों सिलाइयों को फोर्थ रो को हम बार बार रिपीट करते जाएंगे तो ये डिज़ाइन हमारा आगे बढ़ता जाएगा। बहुत ही इजी डिज़ाइन है, बहुत ही सुंदर लगता है ये। I hope आप इसे ज़रूर बनाएंगे। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.